जय हिंद दोस्तों। तो आज यहाँ पर हम बात करेंगे बिटकॉइन के बारे में, इथेरियम के बारे में और टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन के बारे में, क्योंकि पूरी मार्केट डिपेंड रहती है तीनों चार्ट पे। यहाँ पर हम एनालिसिस करेंगे तो तुरंत पता चल जाएगा। इससे पहले जो हमने कल का वीडियो बनाया था वहाँ पर जो ट्रेड शेयर की थी उसको एक बार प्ले करके यहाँ पर कवर कर लेते ताकि ये भी इसके साथ ज्वाइन हो पाए। 22 घंटे पहले यहाँ पर वीडियो बनाया था, प्ले करते हैं।
इक्कीस हज़ार दो सौ डॉलर के आसपास, इक्कीस हज़ार तीन सौ डॉलर के आसपास स्टॉप लॉस रहेगा और एक शॉर्ट अपॉर्चुनिटी बनेगा और मार्केट एग्जैक्टली ये एरिया को हिट करके, ये एरिया को हिट करके मार्केट एग्जैक्टली ये ट्रेंड लाइन तक आ सकता है। मतलब एग्जैक्टली सत्रह हज़ार छः सौ डॉलर जो हम काफ़ी दिनों से देख रहे, ये वाला मामला बन सकता है। थोड़ा फंडामेंटल न्यूज़ पे भी देखना कि भाई क्या आने वाले टाइम में न्यूज़ आ रहे। फिलहाल यहाँ पर अमेरिका की हालत ख़राब है, सीपीआई डाटा तेरह तारीख को रिलीज होने वाला है और मुझे लग रहा है कि फिर से नेगेटिव आंकड़ा आया तो मार्केट में क्रैश वापस देखा जाएगा। तो एक ट्रेड यहाँ पर मिल रहा है, दूसरा ट्रेड यहाँ पर मिल रहा है, क्योंकि यहाँ से सीधा सीधा लॉन्ग बनता है, क्योंकि मार्केट यहाँ पर भी सस्टेन नहीं कर पाएगा और यहाँ पर भी सस्टेन नहीं कर पाएगा। अभी यहाँ पर फोकस करो, क्योंकि हम डेली टू डेली यहाँ पर अ, ट्रे, अ, जो ट्रेड है वो देते हैं, तो यहाँ पर अभी शॉर्ट पे फोकस करो कि भाई मुझे शॉर्ट करना है बीस हज़ार पाँच सौ से लेके बीस हज़ार सात सौ डॉलर जब बिटकॉइन का प्राइस जाए वहाँ से शॉर्ट करना है, थ्री एक्स फोर एक्स का लेवरेज लेके और स्टॉप लॉस के साथ ट्रेडिंग करना है। ये वाला मुझे मामला लग रहा है, क्योंकि यहाँ से इसको तोड़ के बाहर भी निकल जाता है तो हमारा स्टॉप लॉस होगा, वहाँ पर पाँच छः परसेंट का लॉस होगा। बट देखो मान लो एक कॉल लग गई, मतलब लग ही जाएगा, 99% पॉसिबिलिटी है कि मार्केट यहाँ से नीचे आए और ये ट्रेड लग गई तो आपका प्रॉफिट एग्जैक्टली मैं बताऊंगा कि भाई
तो देखो फ्रेंड्स, ये था कल का एनालिसिस कि भाई मार्केट यहाँ पर सस्टेन करना मुश्किल है, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी सारे रेजिस्टेंस थे यहाँ पर टेक्निकली देखा जाए तो। तो फिलहाल वही हुआ, यहाँ पर हम क्रेडिट लेना नहीं चाहते, बस आपको लर्निंग करना है और थोड़ा चार्ट पे फोकस करना है और ट्रेडिंग करना है। फिर यहाँ पर 20,400 डॉलर तक देखा गया था मार्केट, 20,500 भी नहीं हिट हुआ, मतलब थोड़ा आपको भी एडजस्ट करना है आगे पीछे, मतलब, अ, 100-200 डॉलर ऊपर नीचे आप ट्रेड एग्जैक्टली अपने हिसाब से भी ले सकते हो। फिलहाल आज का यहाँ पर एनालिसिस करते हैं कि कैसे क्या हुआ और कहाँ पर अभी फिलहाल मार्केट जाके रुक पाएगी।
तो फिलहाल यहाँ पर बिटकॉइन का जो प्राइस है 19,572 डॉलर पे ट्रेड कर रहा है। फिलहाल यहाँ पर देखो, जो यहाँ पर कल हमने वीडियो जब शूट कर रहे थे तब एरिया में कहीं चल रहा था बिटकॉइन और मैक्सिमम यहाँ पर 20,300 20,400 डॉलर के आसपास हिट किया, क्योंकि यहाँ पर मेजर रेजिस्टेंस था, यहाँ पर प्राइस सस्टेन ही नहीं कर पाया और मार्केट हो गया क्रैश। फिर यहाँ पर ट्रेड लिया होगा उसको तो प्रॉफिट हुआ होगा, मुझे शेयर कर सकते हो कि भाई मुझे प्रॉफिट हो रहा है तो काफ़ी मुझे भी अच्छा लगेगा।
उस पर एक लाइक भी ठोक देना कि भाई प्रॉफिट हो रहा है तो लाइक करना तो बनता है, जैसे डाउन मार्केट के अंदर प्रॉफिट हो रहा है। तो फिलहाल आपको कहाँ तक ट्रेड को एग्जिट करना है, फिलहाल ये एरिया पर आपको 50 से 60 परसेंट जितना ट्रेड को एग्जिट कर लेना है, जो प्रॉफिट चल रहा है उसको बुक कर लेना है। मैक्सिमम आप यहाँ पर वेट कर सकते हो फिलहाल के लिए 19,400 डॉलर के आसपास, 19,350 एंड 19,400, क्योंकि नीचे यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन देखो, बार बार यहाँ पर मार्केट सपोर्ट ले रही है। एग्जैक्टली आप देखोगे तो मार्केट यहाँ से भी सपोर्ट लेके मार्केट एरिया तक ऊपर गई, फिर मार्केट नीचे आई, एरिया पर सपोर्ट लिया, ऊपर गई, फिर यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन के ऊपर सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर गई, नीचे आई, यही ट्रेंड लाइन के ऊपर सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर गई। मतलब ये एक सपोर्ट जोन है, यहाँ पर मार्केट बार बार सपोर्ट लेके ऊपर जा रही है और वापस से यही ट्रेंड लाइन के ऊपर आ रही है। तो फिलहाल यहाँ पर इस बार आपको देखना पड़ेगा कि यहाँ पर मार्केट इस बार सस्टेन करती है या नहीं करती है। एग्जैक्टली ये एरिया पर नज़र रखो, फिलहाल मार्केट नीचे आ रही तो एक दूसरा यहाँ पर जो मैं ट्रेड है आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ बिटकॉइन के अंदर, जबकि मार्केट 19,300 डॉलर से नीचे एक भरा कैंडल, चार घंटे का कैंडल जो क्लोजिंग इससे नीचे हो जाता है तो मार्केट एग्जैक्टली ये एरिया तक आ सकती है 18,200 डॉलर के आसपास। देखो आपको इसके ऊपर नज़र रखना है कि भाई मार्केट यहाँ पर कैसे रिएक्ट करती है, तो फिर आपको ये वाला क्रेज यहाँ पर देखने को मिल सकता है। देखो यहाँ पर सस्टेन नहीं किया तो मार्केट एग्जैक्टली ये एरिया तक आपको देखने को मिल सकती है 19,200 डॉलर के आसपास। अब ट्रेड कैसे लेना है मैं आपको ये शेयर कर देता हूँ। मार्केट इसे तोड़ता है तो हमें कैसे पता चलेगा, कैसे कंफर्मेशन मिलेगा। तो मार्केट यहाँ पर तोड़ा, मतलब कि एरिया तक आया 19,200 या तो 19,100 डॉलर पे चार घंटे का बड़ा कैंडल क्लोजिंग हुआ, मतलब ऐसे वीक नहीं चलेगा। देखो ऐसे वीक था, मतलब ये था बाउंस बैक। ज़्यादा फोकस करो कि भाई 19,000 डॉलर पे ही जो कैंडल क्लोजिंग हो, फिर वहाँ से मार्केट यही ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट करने जाए तो भी आपको ट्रेड नहीं लेना है। रिटेस्ट करने के बाद अगेन नीचे आना स्टार्ट हो तो यहाँ पर आपको ट्रेड लेना है। एक जेटली एरिया पर आपको ट्रेड लेना है। पहले नीचे आए, तोड़े कि हाँ भाई तोड़ा, फिर रिटेस्ट करने जाए, हाँ भाई रिटेस्ट किया, फिर मार्केट वापस नीचे आए और इसको तोड़ने की कोशिश करे, मतलब ए लो को तोड़ने की कोशिश करे तो यहाँ पर आपको ट्रेड ओपन कर लेनी है और ए वाला एरिया आपको देखना है, तकरीबन यहाँ तक आपको देखना है 18,200 डॉलर। तो आपको थोड़ा सा जो फिफ्टी सिक्सटी परसेंट जितना जो एंट्री है वो क्लोज कर देना है 18,500 पे, बाकी थोड़ा वेट करना है 18,200 डॉलर के आसपास। और मेरे हिसाब से इस बार यहाँ पर आया तो मार्केट यहाँ पर भी सस्टेन नहीं करेगा और मार्केट तकरीबन आ सकता है। मैं यहाँ पर आपको वीकली चार्ट के अंदर दिखाऊँ, ये थोड़ा लंबा हो जाएगा, लंबे टाइम फ्रेम के अंदर वीकली चार्ट यहाँ पर ओपन करें और यहाँ पर थ्री हंड्रेड एम ए यहाँ पर हमने ऑलरेडी चार्ट को यहाँ पर वीकली करना है, मंथली कर लिया है। वीकली चार्ट में यहाँ पर देखेंगे तो रेड लाइन आपको नीचे दिख रहा है, देखो ये वाला रेड लाइन आपको नीचे दिख रहा है, तो मार्केट ये एरिया तक भी हमें देखने को मिल सकती है। एग्जैक्टली यहाँ पर मैं थोड़ा खींच के बताऊँ, सत्रह हज़ार सात सौ डॉलर के आसपास मार्केट देखने को मिल सकती है, बट उतना जल्दी नहीं होगा। फिलहाल आप शॉर्ट टर्म के अंदर ही देखो, जो मैं चार घंटे के अंदर दिखा रहा हूँ, ये जो चार घंटे का जो चार्ट है फिलहाल यही देखो। यहाँ पर फिलहाल बाउंस बैक एरिया भी हम बोल सकते हैं, तो कंफर्मेशन के बिना ट्रेड मत लेना, क्योंकि काफ़ी टाइम से यही ट्रेंड लाइन के ऊपर से बार बार बाउंस बैक मिल रहा है। तो फिलहाल यहाँ पर देखना बनता है कि बाउंस बैक ले रहा है या ब्रेक डाउन कर रहा है, तो देखना तो बनता है। फिलहाल थोड़ा यहाँ पर नज़र रखो और अभी जो प्रॉफिट हो रहा है उसमें प्रॉफिट बुक करो। अब यहाँ पर बात करेंगे टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन के बारे में। तो टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन के अंदर भी सेम नज़ारा यहाँ पर बन रहा है। टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन के लिए यहाँ पर नीचे यहाँ पर एक जो ट्रेंड लाइन है उसको ड्रॉ करना पड़ेगा। तो देखो यहाँ से ही हम ड्रॉ करेंगे ये ट्रेंड लाइन, यहाँ से एग्जैक्टली ही ट्रेंड लाइन के ऊपर मार्केट चल रही है। देखो एग्जैक्टली बन रहा है। जैसे यहाँ पर भी हमने बोला था कि यहाँ नज़र रखो, ब्रेक डाउन करता है तो मार्केट नीचे जा सकती है। तो फिलहाल अभी के लिए यहाँ पर जो गिरावट आना है, एक यहाँ पर ये सपोर्ट दे रहा है हंड्रेड एम ए, मतलब यहाँ पर हमने एम ए का जो इंडिकेटर लगाया है, यहाँ पर आपको ब्लू कुछ लाइन दिख रहा है, ये सपोर्ट एरिया है। तो देखना है कि यहाँ पर सपोर्ट लेती है या नहीं लेती है। सपोर्ट नहीं लेगा तो आपको ए ट्रेंड लाइन तक ये जो टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन है देखने को मिलेगा। फिलहाल 907 बिलियन डॉलर पे ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ तक आ सकता है 893 बिलियन डॉलर तक मार्केट कैप आ सकती है। फिर आपको इसके ऊपर नज़र रखना है कि भाई यहाँ पर सस्टेन करता है या नहीं करता है, और सस्टेन नहीं किया और नीचे की ओर ब्रेक डाउन कर दिया। देखो आप बिटकॉइन में भी नज़र रखो, टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन में भी रखो, दोनों में मैच होता है तभी ट्रेड लो, क्योंकि मज़ा आएगा। ये दोनों चार्ट आप देखोगे तो काफ़ी मज़ा आएगा। यहाँ से तोड़ा तो मार्केट कैपिटलाइजेशन एग्जैक्टली पहले तो एरिया दिखाएगा 835 बिलियन डॉलर, मतलब 100 बिलियन डॉलर का यहाँ पर डंप, तो काफ़ी गिरावट आ सकती है मार्केट के अंदर। तो आपको ए लाइन पे खास करके ध्यान देना है कि ए लाइन पे सस्टेन होता है या नहीं होता है। सस्टेन नहीं हुआ तो मार्केट कैपिटलाइजेशन यहाँ तक गिर सकती है। और ऊपर का रेजिस्टेंस एरिया ये वाला है, देख लेना, कल का वीडियो देख लेना, हमने वीडियो डाला ही है, 22-23 घंटे पहले अपलोड हुआ है। सीक्रेट एनालिसिस देखोगे तो पता चलेगा कि ये एरिया में क्या क्या है। ज़्यादा टाइम यहाँ पर नहीं लेंगे। अब यहाँ पर हम इथेरियम के बारे में बात करते हैं। तो इथेरियम के लिए भी देखो भाई सेम यहाँ पर नज़ारा बन रहा है। इथेरियम का रेजिस्टेंस एरिया फिलहाल के लिए देखा जाए शॉर्ट टर्म के लिए, जो यहाँ पर हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन को लगा देते हैं कि इथेरियम बार बार वहाँ से रिजेक्ट हो रहा है, तो मतलब 1400 डॉलर के आसपास इसका जो रेजिस्टेंस एरिया है वो इथेरियम के अंदर आता है। बाकी यहाँ पर लंबे टाइम फ्रेम के अंदर देखा जाए तो इथेरियम का जो मेजर रेजिस्टेंस आएगा 1500 डॉलर। जब भी यहाँ पर 1400 डॉलर से बाहर निकलना स्टार्ट हुआ, एक लॉन्ग अपॉर्चुनिटी बन रहा है। यहाँ पर चार घंटे के कैंडल, एक कैंडल क्लोजिंग होता है और दूसरा कैंडल का भी वेट करना है। दो कैंडल जैसे यहाँ पर क्लोजिंग होता है तो एक लॉन्ग अपॉर्चुनिटी बन रहा है एरिया तक।
बट ये टेन परसेंट ही मामला है, अभी मार्केट क्रैश हो रहा है तो आपको नज़र कहाँ पर रखना है। एक तो ये लाइन जैसे ही ब्रेक डाउन होती है, अभी मैं ट्रेड दे रहा हूँ कि ब्लू वाला जो लाइन है हंड्रेड एम ए, चार घंटे के टाइम फ्रेम में देखना, हंड्रेड एम ए यहाँ पर जो इंडिकेटर हमने लगाया है, ब्रेक डाउन होता है, इसके नीचे कहीं चार घंटे का कैंडल क्लोजिंग हो जाता है, तेरह सौ दस, तेरह सौ ग्यारह कहीं भी क्लोजिंग हो जाता है, तो एक शॉर्ट बन रहा है और आपको टारगेट देखना है बारह सौ साठ डॉलर के आसपास, एक छोटा डंप में बोल रहा हूँ। बाकी एरिया पर भी सस्टेन नहीं किया बारह सौ साठ डॉलर पे, तो मार्केट एग्जैक्टली ये ट्रेंड लाइन तक गिर सकती है। देखो एक हज़ार डॉलर के आसपास, क्योंकि यहाँ ही इसने सपोर्ट लिया है। आप देखो पहले थोड़ा प्रीवियस चार्ट को यहाँ पर देखें, सपोर्ट लेने का रीज़न है कि भाई मार्केट पहले गिरी थी, इथेरियम चला गया था आठ सौ नौ सौ डॉलर के आसपास, फिर यहाँ पर ऊपर गई, नीचे आई एरिया पर सपोर्ट लिया, ऊपर गई, यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, नीचे आई, यहाँ पर सपोर्ट लिया और ऊपर गई। मतलब यहाँ पर दो तीन बार रेजिस्टेंस लिया है, इसलिए इस बार यहाँ पर सपोर्ट ले रही है। और जैसे तोड़ेगी तो नेक्स्ट टारगेट कौन सा रहेगा मेरे भाई, ये वाला रहेगा एक हज़ार डॉलर के आसपास। तो यहाँ पर भी शॉर्ट बन रहा है, जैसे आपको 1240, 1230 डॉलर पे चार घंटे का बड़ा कैंडल क्लोजिंग मिलता है, फिर मार्केट को रिटेस्ट करने भी जाने देना है, फिर मार्केट को अगेन जब ट्राई करता है तो वहाँ ट्रेड लेके कूद जाना है और आपको 1100 और 1000 डॉलर के आसपास अपना जो एंट्री है उसको क्लोज कर लेना है। एक अच्छा खासा रिटर्न इसके अंदर भी हम देख सकते हैं। थोड़ा लंबा टाइम लगेगा इसको बनने में, तो थोड़ा यहाँ पर ध्यान देना बिटकॉइन के ऊपर और टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन के ऊपर। तो आज का था ये एनालिसिस, अच्छा लगा है तो लाइक ठोक देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और फिलहाल यहाँ पर एक जो एक्सचेंज है Bitget एक्सचेंज, वहाँ पर आप साइन अप करके एक स्पॉट ट्रेड करते हो सौ डॉलर का, तो वहाँ पर आपको दस डॉलर का शिबा इनु फ्री मिल रहा है, तो वहाँ पर आप लूट सकते हो। फिलहाल लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूँ। Bitget एक्सचेंज में अभी फ्री वाले काफ़ी जो ऐसे प्लेटफॉर्म है मैं दिखाता हूँ। ऐसे ही आप ट्रेड तो करते ही हो, तो वहाँ पर दस डॉलर का फ्री शिबा इनु मिल रहा है, तो छोड़ना नहीं चाहिए। वहाँ पर आपको अभी साइन अप करना है, केवाईसी करना है और एक ट्रेड मारना है। Good bye.